नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज छत्तीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये कुछ खास अचीव नहीं कर पा रहे हैं, तो इनको जानना है कि इनके अचीवमेंट कब से आएगी और हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है। आगे व्यापार करने के लिए इच्छुक है तो ये भी इनको जानना है कि आगे व्यापार के क्या योग है और ज़िंदगी कैसी रहेगी, अच्छी रहेगी या खराब रहेगी, और भाग्योदय कब से होगा और ज़िंदगी पर काम कब से स्टार्ट होगा। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपके इस क्वेश्चंस को बहुत गहराई पूर्वक सुन लिए एवं आज इस विषय पर बात करेंगे। जो भी आपके हाथ पर पॉजिटिविटी होगी, जो भी आपके हाथ पर नेगेटिविटी होगी, हर विषय पर बारीकी के साथ आपको बताने का कोशिश करेंगे। तो अगर मैं पॉजिटिव चीज़ की बात कर लूँ तो एक बेहद शानदार बुद्ध रेखा आपके हथेली पर बन रही है। अगर ये रेखा सार्थक हो जाए तो ये आपको एक्सट्रीम धन लाभ बना कर आ सकती है और इस प्रकार की बुद्ध रेखा में ही इतना ताकत है कि आपको करोड़पति बना सकती है। अच्छे बड़े व्यक्ति के हथेली पर इस प्रकार की बुद्ध रेखा देखने को मिलती है और जिस भी व्यक्ति के हथेली पर इस प्रकार की बुद्ध रेखा देखने को मिलती है वो व्यक्ति अपनी ज़िंदगी पर धन लाभ जरूर करते हैं, अमीर जरूर से बनते हैं। तो बुद्ध रेखा ये वाली देख लो आप, ये बहुत शानदार रूप से दिख रही है बुद्ध रेखा, ब्रेक नहीं है लेकिन इसमें स्ट्रेंथ नहीं है। जब तक रेखाओं में चमक ना आ जाए तब तक रेखाओं के फल के विषय में हम किसी भी प्रकार की धारणा नहीं रखते हैं, तब तक रेखाओं के फल में कहीं ना कहीं कमी ही देखने को मिलती है। तो ये बुद्ध रेखा बड़ी शानदार दिख तो रही है लेकिन विजिबिलिटी थोड़ी कम है, जिस कारणवश जातक की ज़िंदगी पर इसके रिगार्डिंग परेशानी देखने को मिल सकती है। परेशानी इस सेंस में होगा कि कोई काम नहीं होगा, सबसे बड़ी बात है कोई काम नहीं हो पाएगा, इस बुद्ध रेखा के रिगार्डिंग कोई धन लाभ नहीं हो पाएगा। तो ये वाली बुद्ध रेखा देख लिया आपने, अगर इस प्रकार की बुद्ध रेखा आपके हथेली पर है और ये विजिबल नहीं है तो ये आपको दिक्कत कराएगी, आपके काम नहीं हो पाएंगे। अब दूसरी बात है कि अगर आपकी भाग्य रेखा जितनी ये मोटी हो जाए, यहां से यहां तक भाग्य रेखा जितनी ये मोटी रहे, तो फिर आप समझिए कि आपकी ज़िंदगी ज़्यादा बेहतर रहेगी, आपकी ज़िंदगी ज़्यादा अच्छी रहेगी। क्योंकि जब तक रेखाओं में चमक नहीं आएगा तब तक इसके रिगार्डिंग कोई अच्छे इफेक्ट आपको देखने को नहीं मिलेंगे, जो रियलिटी है। इसी वजह से आपका कोई कार्य नहीं हो पाया है, इसी कारणवश आप आज एक तकलीफ में हैं कि आपका कोई व्यापार नहीं शुरू हो पा रहा है। लेकिन बहुत ही अच्छी अवस्था बन रही है, अगर ये बुद्ध रेखा सार्थक हो जाए तो एक बेहतर मनी ट्रायंगल का भी निर्माण करेगी। और आपके हाथ पर एक मिस्टीरियस क्रॉस बना हुआ ही है जो कि 35 के बाद भाग्योदय को बता रहा था, तो आपका मूल भाग्योदय 35 साल की आयु के बाद ही होना था।
अगर मैं आगे देखूँ तो एक ज़बरदस्त सूर्य रेखा है, जो कि ये भी आपके लगभग पैंतीस वर्ष के बाद सक्रिय है। तो कभी कभी क्या होता है, आपका भाग्योदय अट्ठाईस के बाद, कभी किसी का तीस के बाद, कभी किसी का पैंतीस के बाद, इस प्रकार की स्थितियाँ चलती रहती हैं। तो आपके भी इसी प्रकार की कुछ स्थिति बनी हुई है कि आपका भाग्योदय भी पैंतीस साल की आयु के बाद का ही था, आपके हाथ पर बात ही लिखी हुई थी। अब हम आगे विचार कर लें तो आगे की भाग्य रेखा भी बढ़िया है, तो भाग्य रेखा में आगे भी कोई विशेष समस्या नहीं है, एक ज़बरदस्त रूप से दिख रही है आपकी जीवन रेखा। हाँ, यहाँ पर एक थोड़ी टूटी है, लेकिन ये 80 परसेंट केस में पॉजिटिव रेखा ही होती है, क्योंकि ये हल्का सा इधर भी बढ़ी है तो ये प्रोग्रेस लाइन का कार्य करेगी। लेकिन फिर भी हल्का भी जीवन रेखा पर गैप होता है तो कुंडली वेरीफाई करना बहुत जरूरी हो जाता है, वो तो मैं करके बता दूँगा। बाद बाकी अतरी बड़ी शानदार है। अगर और पॉजिटिविटी दिखाऊं तो शुक्र प्रबल है, दोनों मंगल बढ़िया है, लगभग लगभग प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में है। तो ये एक प्रकार की राजयोग कारक अवस्था है। इस प्रकार से, इस प्रकार की स्थिति अगर किसी व्यक्ति के तली पर होगी तो ऐसे व्यक्ति का धन लाभ होना तय है, ऐसे व्यक्ति के ज़िंदगी पर पैसा आना तय है, क्योंकि प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में, जिसको हम राजयोग कारक अवस्था कहते हैं, और इस प्रकार की राजयोग कारक अवस्था आपको एक कंफर्टेबल कंफर्टेबल लाइफ प्रदान कराती है। तो ये तो थी पॉजिटिविटी। अब नेगेटिविटी में देखूँ कि इसका, इनका क्वेश्चन है कि काम क्यों नहीं शुरू हो पाया है, तो कुछ कुछ किया ही होगा आपने। जीवन रेखा मुझे स्मूथ दिख रही है, हल्की हल्की प्रगति की रेखा थी, ये नेगेटिविटी नहीं है, डेफिनेटली इसको हम नेगेटिव तर्ज पर नहीं लेंगे। लेकिन हाँ, ये भी एक कारण हो जाता है काम ना शुरू होने का कि अगर आपकी जीवन रेखा साफ सुथरी हो, जो कि बहुत हद तक इनकी साफ सुथरा ही दिख रही है मुझे, एकदम सीधी दिख रही है, हल्की हल्की प्रगति की रेखा है सामान्य। और दूसरी सूर्य रेखा कोई बहुत सार्थक ना हो, बुद्ध रेखा हाल फिलहाल में ही बना हो, तो काम ऐसे लोगों का कुछ दिन के बाद शुरू होता है। तो ये भी एक मेजर कारण रहा, ये भी एक मेजर रीजंस रहा काम नहीं शुरू होने का। लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ आपका चला होगा। लेकिन 36 वर्ष के बाद अच्छी भाग्योदय है। अब किसी व्यक्ति के पास इतनी संपत्ति होती है कि उनको आवश्यकता नहीं पड़ती वो कोई कार्य करे, तो हो सकता है ये, ये वाली आवश्यकता आपके साथ भी अप्लाई हो, लेकिन फिर भी पैंतीस छत्तीस के बाद अच्छी भाग्योदय होगी। अभी ये तो हो गई बात। अब और नेगेटिविटी कोई खास हाथ पर नहीं है, मैं जबरदस्ती नेगेटिविटी किसी के हाथ पर दिखाता नहीं और आपके हाथ पर भी कोई खास नहीं है। क्वेश्चंस थे तो मैं खुद कह रहा हूं, पैंतीस के बाद भाग्योदय है। बाकी कुंडली देख के मैं ये चीज़ स्पष्ट कर दूँगा किस क्षेत्र से जुड़ा हुआ कार्य और किस समय में, स्पेशली किस समय में आप कार्य करें तो बेहतर रहेगा, और जीवन रेखा को ही वेरीफाई कर दूँगा। वैसे चांसेस पूरे हैं कि ये जीवन रेखा बहुत नेगेटिव नहीं मानी जाएगी। अभी देखिए और चीज़ों को मैं दिखाऊं तो ये हो गई माइंड रेखा, ये हो गई इनकी लाइफ लाइन। शुरुआती दौर में प्रगति की रेखा थी, जिंदगी में प्रगति को बताती है। इस केस में लाइफ में प्रगति होती ही है, ना की तो बात ही नहीं है। ये होगी पहली चीज़। अब दूसरी चीज़ प्रगति होती है, मीन्स इनके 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 जन्म के बाद लाइफ में तरक्की, प्रगति, ये सब देखने को मिलता है। क्योंकि ये वाली यहाँ पर देख लो आप, कुछ प्रोग्रेस लाइन थी, तो ये प्रगति की रेखा मतलब आपके परिवार में तरक्की हुई होगी, आपके जन्म के बाद आपके पिताजी राइज जरूर से किए होंगे।
अगर मैं आगे दिखाऊं तो इंडिपेंडेंट हो गए लगभग मान के चल लो ये 18 वर्ष की आयु से, 18 वर्ष की आयु से आप इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। इसके बाद जीवन रेखा ठीक है। यहाँ पर एक राहु रेखा मुझे दिख रही है ये वाली, तो ये लगभग आपके 23 साल के आसपास थे। फिर एक प्रगति की रेखा लगभग आपके 24 में थी, फिर एक 25 में था, फिर एक हल्की 30 वर्ष के आसपास थी, फिर एक 32 में था। फिर जीवन रेखा स्मूथ थी। एक परिवर्तन आपके लाइफ में 37 वर्ष के आसपास है, 37। 37 के बाद भी लाइफ लाइन बहुत ज़बरदस्त है, तो लाइफ स्मूथ ही कटेगी। आगे की आयु भी बड़ी अच्छी है और जिस प्रकार की स्थितियां हैं ये स्वस्थ जीवन को व्यतीत करता है। इस पार्टिकुलर एज में मैं वेरीफाई करके चीज़ों को बता दूंगा कि कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं। स्क्वायर्स बड़ा अच्छा है आपके हाथ पर, तो ये इंडिकेट कर रहा है स्क्वायर इस पाम है। अब आपकी इनके हथेली के जन्म अध्ययन की तरफ चलेंगे हम। ये स्क्वायर इंडिकेट कर रहा है, स्क्वायर इस पाम इंडिकेट कर रहा है, महत्वाकांक्षी तो ही, और मध्यम आयु के बाद जिंदगी पर सफलता को भी प्राप्त करते हैं। गुलाबी धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी धन की आवश्यकता हो जिंदगी पर आ ही जाता है। थंब की अगर मैं बात करूँ, स्ट्रांग थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति है, यवा आकृति है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगा। डिजायर्स के बाद अच्छे लाइन से व्यक्ति बहुत महत्वाकांक्षी और बेहतरीन थंब है, तो बेहतरीन शानदार व्यक्तित्व है। समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी समझदार है, फिंगर के बीच में गैप है, थोड़े खर्चीले प्रवृत्ति के हैं। फिंगर पर ये खड़ी रेखा इंडिकेट करे दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं। ये टेंड करे अच्छी धार्मिक आशा, सेटर फिंगर लंबी है, काफ़ी मेहनती है। सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुद्ध फिंगर लगभग फर्स्ट बैलेंस तक है, तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज बहुत प्रबल। फिंगर लंबे करें, अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समझदारी डेफिनेटली होती है। बृहस्पति बढ़िया है, सम्मानजनक स्थिति में तो आप रहते हैं, सम्मान को भी प्राप्त करते हैं अपनी ज़िंदगी पर। ज़बरदस्त माइंड रेखा दिमाग के तेज़ है, हृदय रेखा भी काफ़ी शानदार है, तो बैलेंस्ड काफ़ी अच्छा है, जातक बैलेंस्ड पर्सनैलिटी के होते हैं। यहाँ पर दबाव है तो व्यक्ति मेहनती है, ज़बरदस्त भाग्य रेखा जीवन के ला सकते तो भाग्य का पूरा साथ। लाइन ऑफ एजुकेशन बढ़िया समझदार है, सूर्य रेखा अद्वितीय है, एक बढ़िया सा त्रिभुज है या कह लो वायुनुमा आकृति या त्रिभुज ही इसको मान लो आप, तो 35 के बाद तो यूं ही भाग्योदय को बता रही थी। सन मरकरी अच्छी बुद्धि विवेक से कार्य करते, बुद्ध पे खड़ी रेखा दिमाग तेज है, दोनों मंगल अच्छा है तो हाईली एनर्जेटिक है आप, एनर्जी पराक्रम समर्पण में कोई संदेह नहीं है, दोनों मंगल बहुत जबरदस्त। चंद्रमा अच्छा है, पैसे के फ्लो बनी रहेगी, ये सब कुछ यात्रा के योग थे, सामान्य थे। बाकी भाग्य रेखा चंद्र से गई, आर्टिस्टिक, आर्टिस्टिक फील्ड में आपका करियर हो सकता है, कला साहित्य में इंटरेस्ट होता है। बाकी यहाँ पर एक मनी ट्रायंगल बनेगा अगर बुद्ध रेखा थोड़ी और विजिबल हो जाए, यहाँ से यहाँ तक विजिबल रहे, आगे भी विजिबल रहे तो चांसेस पूरे हैं। 36 वर्ष के बाद भाग्योदय होने के पूरे आसार है, प्रॉपर्टी के सुख के भी लाइन्स है, आगे भी भाग्य रेखा बेहतर है। जीवन रेखा के बारे में बता ही दिया है, यहाँ पर थोड़ा वेरीफाई करना है, लेकिन ये चांसेस यही है कि ये नेगेटिव नहीं होगा, ये, ये नेगेटिव अवस्था नहीं होती है। मंगल पर ये लाइन्स इंडिकेट कर रही है कि थोड़ा टेंशन ज़्यादा लेते हैं, वैसे मंगल प्रबल है, ऐसे व्यक्ति बड़े पराक्रमी होते हैं, समर्पित होते हैं। ये शुक्र पर ये लाइन्स इंडिकेट कर रही हैं कि ऐसे व्यक्ति डेफिनेटली लग्जूरियस लाइफ बताते हैं, डेफिनेटली। शुक्र पर ये लाइन्स थोड़े पारिवारिक स्ट्रेस को बता रही है, बट मनी मैनेजमेंट प्रबल है, ज़िंदगी पर पैसा आता ही है। शुक्र और मंगल बढ़िया है, ज़िंदगी कंफर्टेबिलिटी कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतती है। वैसे कोई प्रॉब्लम्स ऐसे हथेली वाले व्यक्ति के ज़िंदगी पर देखने को नहीं मिलती है। और ये एक भाग्य रेखा के ही ब्रांचेस कह लो आप, जो कि चंद्रमा से आ रहे हैं, कुछ यात्राओं का सूचक बनती है। इस केस में ज़िंदगी पर यात्राएं होती हैं जो कि सुखद ही रहेंगी, बहुत दुखद नहीं रहेगा। और जीवन रेखा के ये वाली बनावट ना मैक्सिमम लोगों के हाथ पर, मैक्सिमम लोगों की ज़िंदगी पर अच्छा ही अनुभव कराती है। मेन बहुत लोगों की ज़िंदगी पर तो बहुत बड़ी बड़ी पॉजिटिविटी हो जाती है, बहुत बड़े परिवर्तन लाइफ में आ जाते हैं। तो यहाँ पर से कोई दिक्कत नहीं है। तो ये था इनका तरीका पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। और अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं तो हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।